कि ऐसा नहीं है कि फिजिकल एजुकेशन के सिच्छक पढ़ाते नहीं है उनको सिच्छा नहीं दिजाती यूपी में इससे ठीक उलट है फिजिकल एजुकेशन हमारी सिच्छा का एक महत्पूर अंग है और केवल इस तरह की विसाय के रूप में है केवल वीरोधावासी बाते की जा रही है उस सिच्छा में जितना प्रियोग हो सकता है जितना खिलवाड हो रहा है यह केंद्र और राजसरकारे कर रही है उस सिच्छा में पहले बाटा गया राजकी कालेज अनुदानित कालेज मे बिसुद सेल फाइनेंस फिर अंदानित में सेल फाइनेंस मांदे तमाम कटेगरी में बांट करके हमको चौराये पर खड़ा कर दिया गया और उसी की परणतिया है कि हमारे यहां पेंसन इसकिम बंद कर दी गई तमाम बेरोजगार सिच्छक जिनका हक है कि पूरी उनको तनका मिले 10,000-15,000 काम कर रहे हैं यह सारी डिमांड हमारे AI फुक्टों के एजंडे में है आज हम मुक्रूप से अपने साथ में पें कमिसन के लिए कठा हुए हैं API समाप्त की जाए पूरानी पेंसन लागू की जाए मांदे और अनुदानित कालेजों के जो सिच्छक अभी तक पर्मानेंट नहीं हुए हैं उनको पर्मानेंट किया जाए अगर गौवर्मेंट यह बात नहीं मानती है तो हम लोग यहीं से गिरफतारी अपनी देंगे जेल भरेंगे और उसके बाद भी अगर सरकार अपनी हर्दरिमता पर कायम रहती है तो आगे AI फुक्टों जो भी न पर्मानेंट में ही होते हैं आजादी के इतने वर्सों बाद पहली बार ऐसा है कि सिछक दिवस्पर सिछक रूट पर उतरा है गिरफतारी देने के लिए इससे अपमाजनक बात सर्म की बात इस वाजपा गौवर्मेंट के लिए नहीं है अगर थोड़ी भी संसकार की बात उनके दिमाग जियान में बची हो तो हमारी मांगे ततकाल मांगे जिससे हम अपने कारे पर लोड़ सके क्योंकि केवल इससे हमारा ही नुक्सान नहीं है हमारी भावी पीड़ी का भी नुक्सान हो रहा है उससे भी हम से चक चिंतित हैं कि उनका नुक्सान नहों